उद्धार सबका है। हेलो, पैसा कुछ नहीं कर सकता। दो चिड़ियां उड़ रही थी आकाश में और चहचहाती हुई खुश थी चिड़ियां। एक चिड़िया दूसरे से कहती है कि अरे हम तो बहुत खुश हैं, लेकिन नीचे जो ये आदमी घूम रहे हैं ये बहुत बेचैन लगते हैं। हम देखते हैं इनके पास घर भी है रहने के लिए, हमारे पास घर भी नहीं है। इनके पास गाड़ी भी है, गाड़ी में चलते हैं, हमारे पास गाड़ी भी नहीं है। हम देखते हैं इनके पास बैंक बैलेंस भी है कि इनका पैसा बैंक में भी रखा हुआ है, हमारे पास बैंक बैलेंस भी नहीं है। तो ये इतने बेचैन क्यों हैं और हम इतने खुश क्यों हैं? तो दूसरी चिड़िया बोलती है इनके पास परमेश्वर नहीं है। हालेलुया। इनका संबंध परमेश्वर से नहीं है। ये परमेश्वर पर भरोसा नहीं करते हैं, ये पैसे पे भरोसा करते हैं, मकान पे भरोसा करते हैं, गाड़ी पे भरोसा करते हैं, इसलिए ये दुखी हैं। हम परमेश्वर पर भरोसा करते हैं, हमारे पास बैंक बैलेंस भी नहीं है, हमारे पास गाड़ी भी नहीं है, हमारे पास खाना रखने के लिए भंडार भी नहीं है, हमारे पास रहने के लिए मकान भी नहीं है, लेकिन हम इनसे ज्यादा सुखी हैं क्योंकि हम हर बात में परमेश्वर पर भरोसा रखते हैं। हालेलुया। और इसके लिए प्रेम का होना बहुत जरूरी है। हालेलुया। आज मैं आपको जो वचन बांटने वाला हूं वो प्रेम पर है कि प्रेम क्या है, परमेश्वर का प्रेम क्या है, आपका प्रेम क्या है, आप प्रेम को क्या समझते हैं, आप कैसे प्रेम करते हैं। Praise the Lord. अपने लिए तो हर कोई जीता है। क्या आप यीशु के लिए जीते हैं? क्या आप रोज अपने आप को देखते हैं कि मैं यीशु के लिए जी रहा हूं कि नहीं जी रहा हूं? Praise the Lord. आप रोज अपने शरीर के लिए, मुझे ये खाना है, दोपहर को एक जो खाना खाना है वो आपको एक दिन पहले ही आपको याद रहता है, कल मुझे ये खाना है। रात को खाना खाने बैठते हैं और टेबल पर ही बात होती है, कल क्या बना रहे हो, कल खाना क्या बनेगा। हम इतना अपने शरीर से प्यार करते हैं, कल क्या भोजन है, परसों क्या भोजन है, अरे अभी तो ये खाया था यार, अभी फिर ये बना रहे हो, नहीं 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 कुछ दूसरा बनाओ। मैन, लेकिन परमेश्वर के लिए हम कब जिए थे? परमेश्वर के लिए कब हमने अपने समय निकाला था? परमेश्वर के लिए कब हमने सोचा था कि नहीं, यीशु मसीह मेरे लिए मरा है, यीशु मसीह मेरे लिए मरा है, मुझे पापों श्रापों से मुक्त करने के लिए। अब सोचिए परमेश्वर का प्रेम।
हालेलुया। कि परमेश्वर आपसे इतना प्रेम करता है कि उसने अपने इकलौते पुत्र को आपके लिए बलिदान कर दिया। हम अपनी नींद बलिदान नहीं कर सकते, हम अपना समय बर्बाद नहीं कर सकते। Hello, praise the Lord. आज से अपने लिए जीना छोड़ दीजिए। मुझे जीना है तो प्रभु के लिए जीना है, ये जीवन मेरा नहीं है। जिस दिन अपने जीवन को ना कहना शुरू कर देंगे ना, आप परमेश्वर की हाँ सुनने शुरू हो जाएगा, सुनना शुरू कर देंगे परमेश्वर की हाँ। आप परमेश्वर की आवाज को सुनना शुरू कर देंगे। अपना ना कहिए, नहीं नहीं चाहिए मुझे, मेरा सुख नहीं चाहिए, यीशु के बिना मेरा कोई भी सुख मुझे नहीं चाहिए। मैं अगर परमेश्वर की आज्ञाओं को नहीं समझ सकता हूं, अगर मैं परमेश्वर की आज्ञाओं पर नहीं चल सकता हूं, तो लानत है मुझ पर। इस जीवन को जो परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र के बलिदान के द्वारा मुझे दिया है। आमीन। ये सांसें जो आपके अंदर चल रही है ना मेरी बहन, ये भी आपकी नहीं है, ये परमेश्वर ने आप अपनी सांसें आपको दी हैं। Hallelujah, praise the Lord. ध्यान से इस वचन को सुनिए, मैं विश्वास करता हूं आपका जीवन बदल जाएगा। आज हम बहुत सी ऐसी चीजें हैं आपको बताएंगे जो आपको परमेश्वर के और करीब लेकर आएगा। सच में परमेश्वर क्या चाहता है आज आपको पता चलेगा। परमेश्वर को हमको कैसे ढूंढना है इसके बारे में आपको पता चलेगा। परमेश्वर आप में क्या ढूंढता है इस बारे में परमेश्वर आपको बताएगा आज। वो आपके शरीर को नहीं देखता है, वो आपकी आत्मा को देखता है, वो आपके मन को देखता है। इसलिए उसने अपनी आत्मा आपके ऊपर डाली है, अपनी आत्मा अपनी आपकी आत्मा के ऊपर रखी है। Praise the Lord. आप उसकी कीमत को समझिए, समझिए आपकी परमेश्वर आपसे बहुत प्यार करता है। हालेलुया। मैं दो शब्द, दो वचन आपके लिए पढ़ूंगा, उसके बाद हमारे बच्चियां पढ़ेंगी। हालेलुया। लूका 10 का 30 से लेकर 34 के बीच में हम पहले पढ़ेंगे, उसके बाद पहला कुरिन्थियन 13 का 1 से 3 पढ़ेंगे। हालेलुया।
तो मैं आपके लिए पढ़ रहा हूं, ध्यान से वचन को स्क्रीन पर रखिए और जो मैं पढ़ रहा हूं उसको समझिए ध्यान से। हालेलुया। लूका 10, लूका 10:32-34। यीशु ने उत्तर दिया, एक मनुष्य यरूशलेम से यरीहो को जा रहा था, वो डाकुओं से घिर गया, उन्होंने उसे नंगा कर दिया, मारा पीटा और अधमरा छोड़कर चल दिए। संयोग से एक याजक उस मार्ग से जा रहा था और जब उसने उसे देखा तो कतरा कर चला गया। इसी प्रकार एक लेवी भी उधर से निकला और उस स्थान पर पहुंचकर जब उसने उसे देखा तो कतरा कर चल दिया। परंतु एक सामरी भी जो यात्रा कर रहा था वहां पहुंचा, जब उसने उसे देखा तो उसे तरस आया। उसने उसके पास जाकर उसके घावों पर तेल और दाखरस उंडेल कर उस पर पट्टियां बांधी। तब उसे अपनी सवारी पर चढ़ाकर एक सराय में ले गया और जहां उसने उसकी सेवा शुश्रूषा की। Hallelujah, praise the Lord. दूसरा भजन हम लेंगे पहला कुरिन्थियन 13 का 1 से 3, 1 Corinthians 13:1-3। यदि मैं मनुष्यों और स्वर्गदूतों की भाषाएं बोलूं पर प्रेम न रखूं तो मैं ठनठनाती घंटी और झंझनाती झांझ हूं। यदि मुझे नबूवत करने का वरदान प्राप्त हो और मैं सब भेदों तथा सब प्रकार के ज्ञान को जानूं, और यदि मुझे यहां तक पूर्ण विश्वास हो कि मैं पहाड़ों को हटा सकूं पर प्रेम न रखूं तो मैं कुछ भी नहीं। यदि मैं अपनी संपूर्ण संपत्ति कंगालों को खिलाने के लिए दे दूं, दान कर दूं और अपनी देह जलाने के लिए सौंप दूं पर प्रेम ना रखूं तो मुझे कुछ भी लाभ नहीं है। यरूशलेम से यरीहो की तरफ एक आदमी आ रहा था, अकेला अकेला था, और वचन कहता है कि डाकुओं ने उसे लूटा, उसे मारा कूटा और फेंक के चले गए। हालेलुया। और वहां से याजक जा रहा था। हालेलुया। परमेश्वर का याजक कौन? परमेश्वर का चुना हुआ दास। लेकिन जब वो यहां से जा रहा था उसने देखा अधमरा आदमी बैठा हुआ है। Bible कहती है वो कतरा कर चला गया, कतरा कर। हेलो, देखा उसने, घाव है, इसको जरूरत है मेरी, मुझे इसकी हेल्प करनी चाहिए, लेकिन वो कतरा कर चला गया। उसके बाद पीछे लेवी आया, जो कि वो भी चुना हुआ था, परमेश्वर का दास था, चुना हुए गोत्र से था वो भी आया, उसने देखा उस आदमी को, अधमरे आदमी को, और वो भी कतरा कर चला गया। लेकिन एक सामरी जो परमेश्वर का चुना हुआ नहीं था, सामरी नीची जाति का था, जब वो वहां से आया तो उसने देखा कि आदमी अधमरा है और उसने उसे उठाया, अपने पीठू पर, अपने गधे पर लादा और उसकी सेवा की। Hallelujah, praise the Lord. वचन कहता है पहला कुरिन्थियन 13:1-3 कि अगर मेरे अंदर प्रेम नहीं है और मेरे अंदर धन है, संपत्ति है, मैं अगर स्वर्गदूतों की भाषाएं बोल सकता हूं, अगर मेरे पास अद्भुत वरदान है और मेरे पास प्रेम नहीं है, तो मैं ठनठनाती घंटी हूं। हालेलुया। क्या नहीं था याजकों के पास? उस याजक के पास क्या नहीं था? प्रेम नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि वो अधिकार जो परमेश्वर ने दिया था वो अधिकार उसके सिर पर चढ़ गया था कि मैं याजक हूं यार, मैं याजक हूं, मैं अगर इसको छूऊंगा मैं अपवित्र हो जाऊंगा। मुझे परमेश्वर की सेवा करनी है, मुझे लोगों से दान लेना है, मुझे लोगों से दशांश लेना है। अगर मैं इसको छूऊंगा तो मैं पवित्र हो जाऊंगा, ये मेरा काम नहीं है। हेलो, क्योंकि उसके अंदर प्रेम नहीं था। हालेलुया। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है, और Bible कहती है कि आप वरदानों से भरे हुए हैं, आपके पास परमेश्वर का अधिकार है, आप मुर्दों को जिंदा कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है तो आप ठनठनाती घंटी हैं। परमेश्वर के सामने आपकी कोई वैल्यू नहीं है अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है। क्योंकि यूहन्ना 3:16 क्या कहता है कि उसने जगत से इतना प्रेम किया कि अपना इकलौता पुत्र दे दिया, ताकि जो विश्वास करे वो नाश ना हो बल्कि अनंत काल का जीवन पाए। क्यों परमेश्वर ने यीशु को दिया? क्योंकि उसने प्रेम किया। हालेलुया। उसने क्या किया? प्रेम किया। मदर टेरेसा से किसी ने पूछा कि मदर टेरेसा, आप कुमारी, आपने शादी नहीं की, कुछ नहीं किया, आप कैसे जब कोढ़ियों को लाती हैं, आप जब अपंगों को लाती हैं, उनके घावों को देखती हैं, उनके घाव उनके मुंह से निकल रहे हैं, कैसे आप उनको पूछती हैं, कैसे उन घावों को आप ठीक करती हैं, कैसे उन घावों को आप पूछती हैं, आपके मन में क्या होता है उस समय जब आप उसके घावों को पोंछती हैं? मदर टेरेसा ने कहा, मैं जब भी किसी कोढ़ी को, किसी अपाहिज को, जिसका रक्त बहता है, जिसके जख्म हरे होते हैं, जब भी मैं उनको पूछती हूं, मैं सिर्फ यीशु को देखती हूं।
हालेलुया। मैं उसमें यीशु को देखती हूं। Praise the Lord. मैं उस कोढ़ी की सेवा नहीं कर रही हूं, मैं उस यीशु की सेवा कर रही हूं। आमीन। हालेलुया। क्यों? क्योंकि यीशु का प्रेम उसमें है। अगर आपके अंदर यीशु का प्रेम नहीं है तो आप सेवा नहीं कर सकते, आप बिल्कुल नहीं कर सकते। आप सिर्फ सेवा करने की ड्यूटी कर सकते हैं, चर्च आने की ड्यूटी भर निभा सकते हैं, आप नहीं कर सकते। और आप एक दिन ऐसा होगा ड्यूटी करते करते उकता जाएंगे, आप थक जाएंगे। कितना झूठ बोलेंगे यार, कितना लोगों से झूठ झूठ praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord बोलेंगे। और एक दिन ऐसा होगा कि आप चर्च से चले जाएंगे क्योंकि आपके अंदर प्रेम नहीं है। हालेलुया। प्रेम आपको झुकना सिखाता है, प्रेम आपको दीनता सिखाता है, प्रेम आपको सहना सिखाता है। हालेलुया। अगर आपके अंदर सहना नहीं है तो आपके अंदर प्रेम नहीं है। Hallelujah. Praise the Lord. परमेश्वर आपके अंदर प्रेम ढूंढता है। अगर आप प्रेम को नहीं समझे तो आप यीशु को नहीं समझ सकते, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है। पहला यूहन्ना 4:16 और 17 पढ़िए। पहला यूहन्ना 4:16 और 17।
जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है उसको हम जान गए और हमें उसका विश्वास है।
हाँ हाँ,
परमेश्वर प्रेम है और जो प्रेम में बना रहता है वह परमेश्वर में बना रहता है और परमेश्वर उसमें बना रहता है।
परमेश्वर प्रेम है। जो प्रेम में बना रहता है वो परमेश्वर में बना रहता है। हालेलुया। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है तो परमेश्वर आप में नहीं है। हेलो, आप चाहते हैं आपके अंदर परमेश्वर हो? कितने लोग चाहते हैं कि परमेश्वर मेरे अंदर हो? आमीन। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है तो परमेश्वर आप में नहीं है। हालेलुया। लेकिन प्रेम क्या है? प्रेम क्या है? प्रेम ईर्ष्यालु नहीं है, प्रेम घमंडी नहीं है, प्रेम सहनशीलता है, प्रेम में सहनशीलता है, प्रेम में नम्रता है, प्रेम में सिर्फ पाने की इच्छा नहीं है, परमेश्वर प्रेम में देने की इच्छा है। Praise the Lord. प्रेम क्या है? अगर प्रेम आप में है तो परमेश्वर आप में है। इसी का 17वां पढ़िए बेटा, 17वां।
इसी से प्रेम हम में सिद्ध हुआ कि हमें न्याय के दिन हियाव हो, क्योंकि जैसा वह है वैसा ही संसार में हम भी है।
आमीन। इसी से प्रेम हम में सिद्ध हुआ, इसी बात से प्रेम हम में सिद्ध। आपके अंदर प्रेम कैसे सिद्ध होगा?
अगर वो बात, अगर आपके अंदर वो वाचा नहीं है, अगर आपके अंदर साहस नहीं है तो प्रेम नहीं है। Hallelujah, praise the Lord. अगर आप जानते हैं कि आपका पिता आपसे प्रेम करता है तो आपके अंदर साहस होगा और पापा से बोलेंगे, पापा मुझे ये चाहिए। Bible क्या कहती है कि अगर जमीनी पिता मछली मांगने पर मछली देता है तो क्या स्वर्गीय पिता आपको नहीं देगा? आमीन। इस वचन को समझ के देखिए। कई लोग निराश हो जाते हैं, कई लोग मसीह होने के बाद भी अनाथों का जीवन जीते हैं, अनाथ बनकर जीते हैं आप। लेकिन आप ये भूल जाते हैं कि अगर आप जमीनी पिता से रोटी मांगेंगे तो क्या वो पत्थर देगा? अगर जमीनी पिता से रोटी मांगेंगे तो वो रोटी देगा, तो क्या आप स्वर्गीय पिता से मांगेंगे तो आपको नहीं देगा? अगर देगा तो आपका विश्वास मुकम्मल होना चाहिए। क्यों नहीं है? क्योंकि आपके अंदर प्रेम नहीं है, आपके अंदर शक है। बहुत से मसीह शक की बिना पर जीते हैं, संदेह के न, पता नहीं मुझे मिलेगा नहीं मिलेगा, पता नहीं मेरी प्रार्थना पूरी होगी नहीं। क्यों नहीं होगा? हेलो, 17:23 पढ़िए, 17:23, यूहन्ना 17:23।
मैं उनमें और तू मुझ में, कि वे सिद्ध होकर एक हो जाएं और संसार जाने कि तू ही ने मुझे भेजा और जैसा तूने मुझसे प्रेम रखा वैसा ही उनसे प्रेम रखा।
हाँ, Praise the Lord. जैसा तूने मुझसे प्रेम रखा। कितने विश्वास करते हैं कि जैसा परमेश्वर ने यीशु से प्रेम किया वैसा ही परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है। हालेलुया। आप अगर विश्वास करते हैं तो आपके बीच में तनाव नहीं होना चाहिए। आपको हर बात में धन्यवाद देना चाहिए। जैसा परमेश्वर ने यीशु से प्रेम किया वैसा ही परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है। वचन कहता है यूहन्ना 17:23। हालेलुया। जैसा परमेश्वर ने यीशु से प्रेम किया, यीशु ने परमेश्वर से क्या कहा था? परमेश्वर ने यीशु से क्या कहा था कि ये मेरा प्रिय पुत्र है, मैं इससे अति प्रसन्न हूं। कहा था? हेलो, हाँ के ना? कभी आपसे कहा है? कभी आपसे परमेश्वर ने कहा? कभी आवाज आई है आपको? क्यों नहीं आई? क्योंकि जब यीशु मसीह बचपन में था तो वो अधीन होकर रहा। लूका 2:251, लूका 2:51,
तब वह उनके साथ गया और नासरत में आया और उनके वश में रहा।
उनके वश में रहा, मरियम और जोसेफ के वश में रहा। कौन यीशु? कौन रहा? हेलो, कौन रहा?
यीशु मसीह।
यीशु मसीह किसके अधीन रहा?
मरियम और यूसुफ।
किसके वश में रहा?
मरियम और यूसुफ।
क्या आप अपने मां बाप के वश में हैं?
क्या आप अपने माता पिता के अधीन हैं? नहीं है। आप अपने माँ बाप की इज्जत ही नहीं करते। आप समझते हैं कि अपने माँ बाप से ज्यादा आप समझदार हैं। हालेलुया। पर मैं मरियम और जोसेफ, जो कि यीशु मसीह की माता थी, Bible क्या कहती है कि वो 18 साल तक उनके अधीन था, अपने माँ बाप के अधीन था। परमेश्वर की आत्मा उस पर आए उससे पहले वो 18 साल तक अधीन था। क्या आप एक दिन भी अधीन हुए हैं अपने माँ बाप के? अधीनता का मतलब समझते हैं? अपने मन की नहीं करना, जिसके अधीन है उसके अनुसार चलना। कौन था यीशु मसीह? परिपक्व। कौन था यीशु मसीह? चुना हुआ। कौन था यीशु मसीह? परमेश्वर का पुत्र। वो संपूर्ण था, वो सिद्ध था, लेकिन किसके अधीन था? आम आदमियों के। क्या मरियम और जोसेफ संपूर्ण थे, सिद्ध थे? नहीं थे। यीशु था, लेकिन फिर भी पिता से मिलने से पहले वो 18 साल तक उनके अधीन था। Hallelujah, praise the Lord. जो मरियम ने कहा यस, जो योसेफ ने कहा यस, कुछ नहीं किया। इसलिए परमेश्वर ने जब आकाशवाणी हुई, जब उसने बपतिस्मा लिया, उसने कहा ये मेरा प्रिय पुत्र है, इससे मैं अति प्रसन्न हूं। Praise the Lord. वो परमेश्वर का प्रेम था यीशु मसीह के अंदर जो उसको अधीनता में रखा। Praise the Lord. हम किसी की आज्ञा कब मानते हैं? जब उससे प्रेम करते हैं। हालेलुया। हम किसी की आज्ञा क्यों मानते हैं? उससे प्रेम करते हैं। और अगर हम दबाव में आज्ञा मानते हैं तो दो चार बार आज्ञा मानने के बाद फिर हम अपना रूप दिखा देते हैं, यार हट यार, बहुत हो गया तेरा हाँ में हाँ करते करते। हालेलुया। लोग कहते हैं कि साहब इंसान पैसा आता है तो बदल जाता है, कहते हैं ना लोग, पैसा आता बदलता नहीं है, ताकत आती है बदल जाता है। नहीं, बदलता नहीं है। उसका चरित्र पहले ही ऐसा था, वो प्रकट होता है उसका, उसने दबा के रखा होता है सबके सामने कि नहीं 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 मैं अच्छा हूं, नहीं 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 अच्छा। जिस दिन ताकत आई, जिस दिन एक कुर्सी मिल गई, जिस दिन पैसा मिल गया, जिस दिन गाड़ी आ गई, उस दिन अरे चुप, क्योंकि वो जो स्वभाव था वो पहले ही था उसके अंदर।
वो चेंज नहीं हुआ है, वो प्रकट हुआ है। वो आदमी पहले से ही ऐसा था, चेंज नहीं हुआ है। कोई पैसे के बाद चेंज नहीं होता है, वो शुरू से ही ऐसा था। उसने अपने अंदर जो गलत चीजें थीं, उसके अंदर धोखा देने की बात थी, उसका जो गलत व्यवहार था छुपा के रखा था। अभी नहीं, अभी नहीं, अभी मेरा समय नहीं आया, चुप रहो, चुप रहो। दबा के रखता है अपने आप को कि नहीं अभी नहीं, अभी नहीं, बाद में मुंह खोलूंगा, अभी नहीं, अभी ये काम निकलना बाकी है, अभी ये काम निकलना बाकी है। आमीन। तो उसका चेहरा प्रकट हुआ, स्वभाव पहले से उसके अंदर ऐसा है। Praise the Lord. इसलिए यीशु के अंदर प्रेम था, इसलिए वो अधीनता के साथ रहा। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है तो आप अधीन नहीं रह सकते हैं। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है तो आप प्रभु को नहीं पा सकते हैं। वो जो याजक था जिसने देखा वो आदमी जो अधमरा था, जिसको डाकुओं ने मारा कूटा, उसने जब देखा याजक ने तो कतरा कर चला गया। Bible कहती है वो हेल्प कर सकता था, लेकिन उसके अंदर वो चरित्र नहीं था, स्वभाव ही नहीं था। Praise the Lord, hallelujah. परमेश्वर क्या बता रहा है? आपके स्वभाव में, आपका स्वभाव में ही आपको आशीष छुपी हुई है, आपके स्वभाव में ही आशीष छुपी हुई है। इसलिए परमेश्वर का प्रेम, इसलिए परमेश्वर ने संसार से इतना प्रेम किया कि अपने इकलौते पुत्र को दे दिया। इतना प्रेम किया, उस वचन को समझिए, थोड़ा प्रेम नहीं किया, इतना प्रेम किया कि अपने इकलौते पुत्र का बलिदान कर दिया। आप उस प्रेम को समझिए कि आपके लिए यीशु मसीह मरा और मर के जिंदा हो गया। इसलिए वो कहता है 17वां वचन, पहला यूहन्ना 4 का 17वां कहता है कि हमारे अंदर वो हियाब प्रेम ही है जो हमारे अंदर हियाब साहस पैदा करता है कि हम सामने जाएं, परमेश्वर के सामने जाएं, क्योंकि जैसा वो है वैसा हम हैं। Praise the Lord. कौन है वह? कैसा है? यीशु। आपको पता है, अगर आपके अंदर प्रेम है, जैसा यीशु मसीह इस समय स्वर्ग में है वैसे ही उसी पोजीशन में हम लोग हैं। क्या विश्वास करते हैं? हालेलुया। जैसा इस समय यीशु है, सोचिए आप। इसलिए वो कहता है कि जैसा परमेश्वर ने यीशु से प्रेम किया वैसा ही परमेश्वर ने मुझसे प्रेम किया। जिस दिन आप इस एहसास के संग जीना शुरू कर देंगे, क्या यीशु मसीह की हर इच्छा पूरी की परमेश्वर ने? प्रेम का मतलब क्या होता है? इच्छा पूरी करना। मैं आपकी हर बात मानता रहा हूं इसीलिए मैं आपसे प्रेम करता हूं। जब यीशु मसीह ने कहा कटोरा नहीं चाहिए तो परमेश्वर ने कहा नहीं, कटोरा चाहिए। पिता अच्छा कौन है? जो आपकी हर जरूरत पूरी करे, लेकिन बेकार की जरूरतें पूरी करे नहीं, मना कर देता है। करता है कि नहीं करता है? इसका मतलब यह नहीं कि पिता आपसे प्यार नहीं करता। अगर आपका बच्चा कहेगा कि साहब मुझे प्लेन ला के दो, चाहे आपके पास प्लेन का पैसा भी हो, चाहे आप प्लेन ला सकते हैं, लेकिन अगर एक बच्चे को प्लेन उड़ाना नहीं आता और वो मांगे मुझे प्लेन चाहिए सर, अगर आप मुझसे प्यार करते हैं मुझे प्लेन दीजिए, आप देंगे क्या? हेलो, आप देंगे? देंगे? अगर वही बच्चा कहेगा मुझे भूख लगी है मुझे रोटी दो, आप मना करेंगे? क्योंकि वो आप जानते हैं वो उसकी नीड है आपसे। इसलिए Bible में वचन है कि अगर कोई अपने पिता से रोटी मांगेगा तो क्या वो पत्थर देगा? हालेलुया। वो परमेश्वर आपसे प्यार करता है। प्रेम किसमें है कि मैंने पिता से मांगा, अगर उसने मना किया तो धन्यवाद। प्रेम किसमें है? प्रेम आजमाने में नहीं है, प्रेम उसको नापने में नहीं है कि मेरे पास पिता के पास सब कुछ है, वो तो सर्वशक्तिमान है। मैं परमेश्वर का चुना हुआ दास हूं, मैं अगर मांगू परमेश्वर मुझे सामर्थ्य कि मैं उड़ने लगूं, क्या मतलब हुआ है? क्या मतलब हुआ इसका? वो तो असंभव को संभव करने वाला है। जो चीजें आंखों ने नहीं देखी, कानों ने नहीं सुनी, चित्त में नहीं समाई, वो परमेश्वर ने उसने हमें दे दी है। हालेलुया। और वो आत्मा के द्वारा परमेश्वर ने प्रकट की है, लेकिन हमें उस आत्मा को समझना है। हमारा प्रेम क्या है? प्रेम को समझिए। अगर आप प्रेम को नहीं समझेंगे तो वो आशीष नहीं प्राप्त करेंगे। इसलिए परमेश्वर, इसलिए यीशु मसीह ने बताया कि वो कौन है। हालेलुया। 2:49 पढ़िए, 2:49, यूहन्ना, लूका 2:49।
लूका 2:49, उसने उससे कहा, तुम मुझको क्यों ढूंढते हो? क्या नहीं जानते कि मुझे अपने पिता के भवन में होना अवश्य है? हेलो हेलो, क्या कहा यीशु मसीह ने अपने माँ बाप से? बोलिए बोलिए, क्या कहा? क्या कहा? कि मुझे अपने पिता के घर में। पूरी Bible में, पुराने नियम में कहीं भी परमेश्वर का घर पिता का भवन नहीं कहा है, परमेश्वर का भवन कहा है उसने। क्यों यीशु मसीह हमें परमेश्वर को पिता के रूप में देता है? क्यों परमेश्वर, क्यों यीशु मसीह नए नियम में हमारी मुलाकात परमेश्वर से पिता के रूप में करवाता है? ताकि हमारा प्रेम बढ़े। पुराने नियम में कहीं भी पिता शब्द यूज नहीं हुआ है, परमेश्वर का भवन। हालेलुया। पहली बार यीशु मसीह ने बताया कि वो परमेश्वर मेरा पिता है। बोलिए परमेश्वर, वो परमेश्वर मेरा पिता है। हालेलुया। यूहन्ना 20:17 पढ़िए। और यही बात उसने चेलों से कही थी।
यीशु ने उससे कहा, मुझे मत छू, क्योंकि मैं अब तक पिता के पास ऊपर नहीं गया, परंतु मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह दे कि मैं अपने पिता और तुम्हारे पिता और अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास ऊपर जाता हूँ।
हाँ हाँ हाँ, आमीन। परमेश्वर अपने चेलों को बता रहा है कि परमेश्वर को पिता के रूप में प्यार करो, परमेश्वर को पिता के रूप में विश्वास करो। इसलिए उसने बोला कि मेरा पिता तेरा पिता तेरा, मेरा परमेश्वर तेरा परमेश्वर। क्योंकि हमारे अंदर प्रेम बना रहे। हम जब भी प्रार्थना करें तो पिता से प्रार्थना करें। हालेलुया। हम जब भी प्रार्थना करें कि हम प्रार्थना करें तो हमारा पिता जो सामने है वो हमारे सामने है, वो हमसे बात करता है, वो हमारे लिए जागता है, वो हमारे सिर पर हाथ फेरता है। Praise the Lord. इसलिए परमेश्वर ने, इसलिए यीशु मसीह ने हमारा मुलाकात परमेश्वर को पिता के रूप में दिया। आमीन। ताकि हमारा प्रेम बना रहे, हमारा प्रेम बढ़े, हमारा प्रेम बढ़े। इसलिए जाते जाते यीशु मसीह ने अपने चेलों को क्या कहा कि एक दूसरे से प्रेम करो। यूहन्ना 13:34, जॉन 13:34।
मैं तुम्हें एक नई आज्ञा देता हूँ कि तुम एक दूसरे से प्रेम रखो। जैसा मैंने तुमसे प्रेम रखा है वैसा ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो।
आमीन। प्रेम रखो।
मेरी बहन, अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है ना तो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है, आप ठनठनाती घंटी हैं। अगर आप स्वर्गदूतों की भाषाएं भी जानते हैं, आपके पास बहुत धन है, आपके पास बहुत शक्ति है, आपके पास बहुत बुद्धि है, लेकिन अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है, प्रेम ही है जो दीनता सिखाता है, नम्रता सिखाता है। प्रेम है जो सहना सिखाता है। प्रेम के अंदर घमंड नहीं आता है, प्रेम के अंदर क्षमा की भावना आती है। प्रेम है। हालेलुया। आप जितने खूबसूरत क्यों ना हो जाएं, अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है तो वही खूबसूरती आपकी बदसूरती में बदल जाएगी, और अगर आपके अंदर प्रेम है तो वही बदसूरती आपकी खूबसूरती लगने लगेगी। प्रेम है। अपने अंदर से प्रेम को मत निकालिए। प्रेम दोष नहीं लगाता है, प्रेम संदेह नहीं करता है, प्रेम किसी को नीचा नहीं दिखाता है, प्रेम किसी को समझता है। इसलिए परमेश्वर प्रेम है। पहला यूहन्ना 4:7 पढ़िए, 7 से 9 जल्दी से पढ़िए।
हे प्रियो, हम आपस में प्रेम रखें, क्योंकि प्रेम परमेश्वर से है। जो कोई प्रेम करता है वह परमेश्वर से जन्मा है और परमेश्वर को जानता है। जो प्रेम नहीं रखता वह परमेश्वर को नहीं जानता, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है।
9वां,
जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है वह इससे प्रकट हुआ कि परमेश्वर ने अपने इकलौते पुत्र को जगत में भेजा है कि हम उसके द्वारा जीवन पाए।
आमीन। जो प्रेम परमेश्वर हमसे रखता है वो ये है कि हम उसके पुत्र के द्वारा जीवन पाए। आपका प्रेम क्या है? आपका प्रेम का किसी को देने में है? आपने कभी प्रेम किया है? वो भाई वो बहन मेरे द्वारा आशीष पाए हैं, मैं किसी के लिए आशीष का कारण बनूं, ये आपके अंदर प्रेम है? परमेश्वर ने आपसे इतना प्रेम किया कि अपने इकलौते पुत्र को दिया ताकि आप जीवन पाएं। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है तो कुछ भी नहीं है। आपके अंदर जीवन नहीं है, आपके अंदर प्रभु नहीं है। हालेलुया। प्रेम, प्रेम, इसका सातवां द्वारा निकालिए, इसी का सातवां। हे प्रियो, हम आपस में प्रेम रखें क्योंकि प्रेम परमेश्वर से है। हम आपस में प्रेम रखें। क्या हम आपस में प्रेम रखते हैं? क्या हम संडे के संडे बीच में कभी किसी को मिलने की कोशिश करते हैं? क्या हम किसी के लिए फोन भी करते हैं कि हम फोन करके देख लें, भाई ये मेरी बहन जो मेरे पास लास्ट वीक बैठी थी, लास्ट संडे जो मेरे पास बैठी थी, वो बहन कैसी है? कभी आपके पूछने का मन किया है?
मैं नहीं कह रहा हूं कि आदमी बहनों को फोन करें, बहनें बहनों को फोन करें, भाई भाई को फोन करें। लेकिन क्या कभी आपके मन में आया है कि मैं किसी भाई से पूछूं क्या, भाई सब ठीक है, कोई मेरे लायक सेवा हो तो बताइए? कभी आपने पूछा है? मैं कह रहा हूं चलो भाइयों को छोड़ दो, कभी आपने अपने पासवान को पूछा है फोन करके कि पासवान कैसे हैं आप, ठीक चल रहा है पासवान सब कुछ, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? आपको लगता है हमने बोला प्रॉब्लम और पास्टर ने बता दी तो कहां जाएंगे, फंस जाएंगे, इसलिए पूछो ही मत। आमीन। आपको पता है आपका ये एक्सरसाइज आपको आशीष दिलाएगा। एक दूसरे से प्रेम करो। यीशु मसीह कहते हैं एक दूसरे से प्रेम करो। मन में ही सोच के मत करो कि मैं तो उससे प्रेम करता हूं। अपने प्रेम का इजहार करो। जिस तरीके से एक लड़का एक लड़की से प्रेम करता है, वो चुप नहीं बैठते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। आजकल तो मैसेज चैटिंग है, चैटिंग के थ्रू बोलते हैं I love you. क्या हुआ ना कुछ आपस में तो इजहार तो करते हैं। ये बात यहां से वहां तक कैसे पहुंचेगी? कोई ना कोई तो जरिया चाहिए। Bible कहती है एक दूसरे से बोलो, एक दूसरे से प्रेम करो। आमीन। इसलिए अगर आप प्रेम का इजहार नहीं करेंगे तो कैसे होगा? हालेलुया। जब आप अपने पड़ोसी से प्रेम करना सीख जाएंगे ना, मैं सच कह रहा हूं, आपका प्रेम परमेश्वर के लिए भी बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। आप करना देखिए, करके देखिए। अपने पड़ोसी से प्यार करने की कोशिश करिए। ना सही अपने पड़ोसी से, चर्च में जो भाई बहन आते हैं उनसे पालिए। ये नहीं कि उनसे कुछ लेने के लिए प्रार्थना कर रहे हैं, नो, हमें कुछ लेना नहीं है, हमें प्यार करना। कैसे हैं आप? उनका दुख बांटिए, उनसे प्रेम करिए। हम अगर अपने दिन का आधा घंटा भी गुजारें ऐसे इस प्रेम करने में, मैं आपको सच कह रहा हूं, आपको एक आत्मिक शक्ति का एहसास होगा। आप इन वचनों को समझ नहीं रहे हैं, आप समझ नहीं रहे हैं। ये वचन आपको जीवन देने वाले हैं, ये वचन आपको सामर्थ्य देने वाले हैं।
Praise the Lord. क्योंकि परमेश्वर की आज्ञा है, जो करो प्रेम से करो। पहला कुरिन्थियन 16:14, 1 Corinthians 16:14, एक छोटा सी आज्ञा है परमेश्वर की। 1 Corinthians 16:14, जो कुछ करते हो प्रेम से करो। अगर चर्च में आके झाड़ू भी लगाते हैं, प्रेम से करो। कुर्सी पोंछते हो, प्रेम से करो। स्तुति करते हो, प्रेम से करो। बोझ नहीं होना चाहिए, मैं नहीं आना चाहिए, प्रेम से करो। अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है ना मेरे भाई, तो कुछ भी नहीं है। चाहे आप दशांश देते हो, चाहे कुछ भी देते हो, अगर आपके अंदर प्रेम नहीं है, प्रेम से करो। हालेलुया। वो कंगाल विधवा याद है, उसके पास दो दमड़ी थी, लेकिन उसने प्रेम से दिया। हालेलुया। परमेश्वर को प्रेम से ना आप कुछ नहीं देंगे ना, बहुत है। प्रेम को भिखारी, परमेश्वर को भिखारी मत समझो कि चलो थोड़ा सा दे दिया, जैसे आपने किसी को दे दिया, चलो चलिए ये 1000 रुपए आपके। नहीं, कभी भी ऐसी भूल करना ही मत। वो परमेश्वर है, हम उसको क्या दे सकते हैं। मैं सच कह रहा हूं, जो करो, जो कुछ करते हो प्रेम से करो। अगर आपके करने में प्रेम नहीं है, अगर आपके चलने में प्रेम नहीं है, आपकी सेवा में प्रेम नहीं है, तो कुछ भी नहीं है। हालेलुया। आज का वचन आपको अच्छा लगा? हालेलुया। अपने पड़ोसी से बोलिए कि मैं आपसे प्यार करता हूं। हालेलुया। बोलिए बोलिए बोलिए, शर्माइए मत। अपने पड़ोसी से बोलिए कि मैं आपसे प्यार करता हूं। Praise the Lord. विश्वास करिए। हालेलुया। अगर किसी का नंबर है आपके पास, उसको फोन करके बोलिए कि मैं आपसे प्यार करता हूं। आदमी आदमी को बोले, आदमी औरत को ना बोले। पता चला पास्टर ने कहा था, ये नंबर हमें चर्च से मिला बहन, पास्टर ने कहा मैं आपसे प्यार करता हूं। ऐसा मत करिएगा भाई। Hallelujah, praise the Lord, hallelujah.